भगवान गणेश जी का जो स्वरूप है, शिव महापुराण कह रही है, जो गणेश जी का स्वरूप है वो स्वरूप किस ओर होना चाहिए। बहुत ध्यान से सुनिएगा महाराज, कथा ना छूटे आप। घर के दरवाजे पर अगर हम गणेश जी की मूर्ति, गणेश जी का फोटो, गणेश जी का टाइल्स बाहर की ओर लगा रहे हैं तो जाते समय गणेश जी का जो पृष्ठ भाग है, पीठ है, वो पीछे। एक शिव महापुराण में आपको पहले एक प्रसंग सुनाया है, सभी लोगों को ज्ञात होगा कि भगवान के सम्मुख में धर्म है और भगवान के पीछे अधर्म का निवास। महाराज, ये दुनिया के लोग जो भगवान की परिक्रमा करते हैं ना, जितने भी लोग भगवान का परिक्रमा करने जाते हैं, मंदिर जाते हैं, परिक्रमा करते हैं, ये लोग मंदिर में जाकर जब पीछे प्रणाम करते हैं तो कभी मौका मिले तो एक बार इनसे पूछना जरूर कि भैया आपने कोई शास्त्र, आपने कोई पुराण कभी पढ़ा है? आपने शास्त्र पुराण का स्मरण किया है? हमारा कोई शास्त्र, कोई पुराण, कोई वेद ये वर्णन नहीं करता कि मंदिर के पीछे हम प्रणाम करें, हम मंदिर के पीछे नमन करें, ये हमारा शास्त्र वेद वर्णन नहीं करता। और देखे तो लक्ष्मी ने कहा, प्रभु जब गणेश जी के सम्मुख में रिद्धि सिद्धि, श्री, तुष्टि, पुष्टि, शुभ लाभ, सारे धन देने वाले, संपदा देने वाले जब गणेश जी के अग्रण्य रहेंगे तो पीछे बिठाने में क्या दिक्कत है? आप वर दे दो। भगवान विष्णु ने तथास्तु कह दिया। ए दरिद्रता दुख, तुम्हें वर देता हूं कि तुम गणेश जी के पृष्ठ भाग में विराजमान होगे। इसलिए निवेदन है, मंदिर में, मंदिर में नहीं, घर के अंदर, घर में जहां सबसे आगे फ्रंट में गणेश जी की टाइल्स, गणेश जी की मूर्ति, गणेश जी का फोटो प्रथम भाग में बिल्कुल बाहर फ्रंट में घर के दरवाजे के नहीं लगाना। क्यों? जब जाओगे तो पृष्ठ भाग गणेश जी का तुम्हारे जाते समय पड़ेगा। जीवन में दुख तकलीफ कष्ट आते ही रहेंगे। जीवन में कभी भी आप करोगे बहुत कुछ, फैक्ट्रियां भी खोल सकते हो, दुकान भी खोल सकते हो, कार्य भी बड़ा कर सकते हो, पर सफलता नहीं मिल सकती, सफलता नहीं।
और यदि आपके घर में पहले से टाइल्स लगी है, मूर्ति लगी है गणेश जी की, हटा नहीं सकते तो निवेदन है, एक फोटो गणेश जी का जब बाहर निकलो तो अपने, जब उधर फोटो लगाए तो एक फोटो बाहर जाते समय अंदर की ओर मुख कर कर लगा दीजिए, उससे वो दोष समाप्त हो जाता है। महाराज वो दोष समाप्त। गणेश जी अगर लेकर आ रहे हैं तो बैठी हुई मूर्ति लेकर आए, और गणेश जी लाए मना नहीं है, गणेश जी जब लेकर आए तो घर में बिठाने के लिए ला रहे हैं तो राइट सूंड का गणेश लेकर आए, सीधी हाथ का। आपका सीधा हाथ देख लेना, उसी के हिसाब से गणेश जी को अपनी ओर रखकर, या गणेश जी का सीधा हस्त कमल देख लेना, आपका तो उल्टा मान्य होगा जब आप देखेंगे तो। तो गणेश जी का जो सीधा हस्त कमल हो, उस साइड अगर गणेश जी की सूंड है तो वो सूंड का गणेश घर के अंदर विराजमान हो। उल्टी सूंड का गणेश, लेफ्ट सूंड का गणेश, ये गणेश व्यापार, व्यवसाय, फैक्ट्री, दुकान, बिजनेस, ऑफिस जगह पर विराजमान हो। बहुत ध्यान देना, उल्टी सूंड के गणेश बहुत कम बनते हैं। क्यों कम बनते हैं, इसका शास्त्रीय प्रमाण है। कभी किसी मूर्तिकार के पास जाना और मूर्तिकार के पास जाकर पूछना, भैया तुम उल्टी सूंड का गणेश क्यों नहीं बनाते, जितने भी बनते सीधी सूंड के बनते। कभी पूछना उससे, वो बताएगा कि उल्टी सूंड के अगर गणेश जी बनाए, पचास गणेश जी अगर उल्टी सूंड के बनाए हैं तो उसमें से कम से कम तीस गणेश जी अपने आप टूट जाते हैं या बिगड़ जाते हैं। ये शास्त्र रीति है। उल्टी सूंड का गणेश बहुत कम पक पाता है या मिट्टी का बन पाता है। और यदि आपने अपने हाथों से भी उल्टी सूंड का गणेश मिट्टी का बनाया तो दस दिन पूजन करोगे, दस दिन के अंदर वो मूर्ति, वो सूंड, वो गणेश जी चटक जाएंगे। उल्टी सूंड का गणेश टिकता ही नहीं है, वो बीच में से खंडित हो ही जाएगा। वो तो स्वयं गणेश जी कृपा करें, स्वयं विनायक कृपा करें और उल्टी सूंड के गणेश जी अपने को मिल जाएं और वो गणेश जी हमारे घर में आ जाएं तो वो फिर नहीं चटक। सीधी सूंड के गणेश जी को मनाने के लिए महाराज मंत्र की, पचास माला करना पड़ती है, तो समझ लो सीध उल्टी सूंड के गणेश जी को मनाने के लिए मात्र पांच माला में भगवान गणेश प्रसन्न हो जाते हैं। अर्थात उल्टी सूंड का गणेश शीघ्र प्रसन्न होता है।
शिव महापुराण में वर्णित उपायों के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी तरह से आपको सटीक और अचूक उपाय आपके इस चैनल से प्राप्त होते रहेंगे। गुरुदेव अपनी कथा में जो उपाय बताते हैं उन उपायों को अपने इस चैनल पर करके भी बताया जाता है, गुरुदेव की वाणी में भी बताया जाता है। तो और भी वीडियोस चैनल पर डले हुए हैं, आप उनको भी जरूर विजिट करना, जरूर देखना। जी साथियों, गणेश जी सारे काम बनाने वाले होते हैं, बिगड़े को संवारने वाले होते हैं। तो चतुर्थी तिथि पर आप गणेश जी को दुर्वा जरूर समर्पित करें। शिवालय जाएं, वहां पर गणेश जी वाले स्थान पर, शिवलिंग में गणेश जी वाले स्थान पर दुर्वा समर्पित करें, जिससे भी मन वांछित फल की प्राप्ति होती है। शमी पत्र सिर्फ दो ही देवता को अर्पित होता है, गणेश जी और भोले बाबा को। तो शमी पत्र भी आप गणेश जी के स्थान पर जरूर समर्पित करें और शिवालय में ही समर्पित करें, जिससे आपकी मन चाहा मनोकामना जरूर और जरूर पूरी होगी। धन संपदा रिद्धि सिद्धि और गणेश जी कभी घर से ना जाए, माता लक्ष्मी कभी घर से रुष्ट होकर के नहीं जाए। इसके लिए एक और उपाय जरूर और जरूर कर लेना चाहिए। चतुर्थी तिथि के दिन शिवालय में फूल बाती का दीपक प्रज्वलित करें, उसमें डाल दें एक कमल गट्टा। ध्यान रहे दीपक घी का प्रज्वलित करना है। कमल गट्टा डाल दें, अपना नाम व गोत्र बोलें और बाबा से विनती करें, गणेश जी महाराज का नाम लें, अपने पितृ देवता का नाम लें और उनसे विनती करें कि माता लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी हुई रहे। गणेश जी से हाथ जोड़ करके झोली पसार करके विनती करें कि रिद्धि सिद्धि गणेश जी और माता लक्ष्मी सहित लक्ष्मी सहित आप घर में पधारिए, जिससे आपके घर में सारे काम मंगल ही मंगल होने लगेंगे। तो यह उपाय आप तीन से चार चतुर्थी तिथि जरूर करें, जिससे आपके घर में सारे शुभ काम बनना प्रारंभ हो जाएंगे। साथियों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आपके कोई प्रश्न रहते हैं तो कमेंट जरूर करें, हम उनके उत्तर देने की कोशिश करेंगे।